तो नमस्कार दोस्ते हैं और फिर से आप सभी का बहुत शौगत करता है अपने यूट्यूब चैनल विशालेजी कुछ सल्में तो आज की प्ञेस में अपटने वालें से इंपोट-ऊपट डिवाइज चया होती हैं और उनकी काम किवस्किन जली uniqueness करते हैं targeting इसके तीन प्रमुख बार होते हैं कौन-कौन से इंपूर्ट आउट्पूर्ट यूनिट यह फस्ट में होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जिसको सीप्यू बोला जाता है यह सेकंड और तीसरा होता है मेमोरी यूनिट इन तीन में यूनिट को मिला करके बनता है कंप्यूटर का आर्किटेक्ट तो आज हम लोग पहला पढ़ने वाले हैं Input Output Unit चलते हैं Input Output के सेक्शन पर वीडियो को पूरा देखीगा समझ आए तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक दोस्तों से सीर करना बिल्कुल मधूलीगा तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे Input Unit क्या होती है Input Devices क्या होती है यह वो चीज़ें होती हैं जिनका प्रयोग उप्योग करता के दौरा कम्प्यूटर को डेटा और निर्देश प्रदान करने के लिए किया जाता है मतलब सिंपिल सा इतना है कि जिस चीज़ से जिस हार्डवेर से या जिस भी सॉफ्ट्वेर कुछ भी चीज़ से आप कम्प्यूटर को इंस्ट्रक्ट कर सकते हैं आप इस देटा को Input करा सकते हैं वो कहलाती है डिवाइसे Input Devices जैसे कि मैं माउस यह तो माउस Input Devices होती है क सबसे मुक्र जो डिवाइस है वह कीवोड आप सब जानते है कीवोड क्या होता कीवोड की सबको अलग अलग कीज के मैं बारे में बताता आ रहा हूं कि अलग अलग कीज होती है कीवोड में तो जैसे कि यह एफ वन से लेकर कि एफ टॉल्व तक यह होती है function कीज कहलाती है यह ABCD लिखी होती है यह कहलाती है अलफानुमेरिक कीज यह जो अपर करसर दिये होती है करसर कंट्रोल कीज कहलाती है और यहां पर यह जो कैलकुलेटर दिया होता है यह कहलाती है नुमेरिक कीवोड ठीक है चलिए और बात करते हैं कीवोड के वारे में तो कीवोड एक प् हई हैं और इसको ज्यादा किस होती है तो इसे पहले में से की मैंने आपको बता है फिर होती है तो धी है यह होती है फिर दूसरी ती यह function keys मैंने आपको बताया करसल, control keys, up, down, home, arrow, यह सब चीज़ें होती है इसमें ठीक है और keyword की अन्य जो keys होती हैं जैसे control keys होती है उसमें आप shortcut बना सके ने control के साथ उसमें चीज़ें को यूज किया जाता है इंटर की होती है, shift को यह अलग-अलग है लेकिन जो मैंने बता ही वो कहलाती है पूरी group की कहलाती है चलिए, backspace और सब सारी इसमें होती है, num lock tab, ठीक है, enter कुंजी, कुंजी मितलग keys अब फिर बात करते हैं बन लोग pointer keys की बात है, pointer device कौन कौन सी होती है यह भी input device है, तो pointing device कौन सी ही तो सबसे पहले तो यह आ जाता अपना mouse, बिना mouse pointing device क्यों है क्योंकि यह point करके कोई भी चीज को बताता है, जैसे मुझे shift की पर क्लिक करना है, यहाँ पर इस वाले option पर क्लिक करना है माउस, माउस एक प्रकार की pointing device है, इसका प्रियोग cursor टेक्स्ट में आपकी position दरसाने और billing point या वाइटर को एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर ले जाने के लिए प्रियोग किया जाता है, जैसे कि आप कुछ टाइप करते हैं जब MS बाड़ में तो बिलिंग करते हैं तो बत यह two types की होने लगे हैं पहले कि वायर माउस आता था लेकिन आप बायर्लेस माउस भी आने लगा है तो बायर्लेस माउस इसमें क्या होता है वायर्लेस में cell डलके चलता है एक device आपकी system में फसा दी जाती है और उसके तुरू यह connect करके system से चलता है और बायरिंग माउस को आ यह चलिए फिर उसके बाद आता है दूसरा पॉइंट डिवाइस ट्रैक बॉल ट्रैक बॉल का प्याट रगवाल एक पॉइंटिंग डिवाईस है यह माउस की तरह ही काम किया करता है लेकिन इसमें एक बॉल लगा होता है उपर की तल जैसे यह देख रहा है आपको ट्रैक ग्याइब नहीं आती है चिज़े फिर आती जोईस्टिक जोईस्टिक का क्या यह गेम खिलने के लिए काम में आता ठीक है इससे आप कंप्यूटर में गेमिंग खेल सकते हैं यह बड़े बड़े चॉपिंग वाल सम्झाएंगे तो आपको यह जोईस्टिक बगएर लगे दिखेंगे तो इसे आप जैसे जैसे यह चलता है वैसे वेजिए मग अपना सिस्टम को इंस्ट्रक्शन दिया जाता है ठीक है फिर आजाता है लाइट पैन लाइट पैन से क्या होता है रिकिल डाइट पैन एलेक्ट्र पूंटिकल पॉइंटिंग डिवाइस है इसका पूरी एक ड्रॉइंग बनाने के लिए आप स्क्रीन पर कुछ भी ड्राइंग बना सकते हैं लाइट पैन के जड़ी में थोड़ा सा सौटकट में बता रहा हूं ताकि आप कुछ चीजों को पता भी चल जाए और ज्यादा उस यह सी आपकी सिलेट को यह वो कि बताता है कौन सी चीज चीजह हर प्रोडॉक्त का अलग निद्ण करना क्या से लिखता है हो सकता है इंगे हमको को ओ ऑ मअर्वी का जाता है पहले जो क्या होता था जो एक्जाम होते थे अब तो आनलाइन हो गया है पहले जो और Geism होती थे उस एक्जाम में जो mortality check होती थे वह इसी के थुरु चेक होती थी Optical Mart Reader अब तो ओन displacement औंलाइन हो गया तो इसका उप्योग कम ही होता है फिर आता है यह ओई रजिसको बोला जाता है Optical Character Character Recognition ठीटछिग है इसका प्रियोग क्या होता है कुछ EMR का ही Чтобы अरूप होता है साधारण चिन्नो को फूर में बलकी छापे गाई यहाथ से साफ साफ लिखेगा एक्षरों को ये पढ़ लेता है ठीक इसको पढ़ने की जो गती होती 1500 से 3000 केरेक्टर 30 सेकंड होती है बढ़ते हैं अगले इंपुट जिसकी तिरफ ये है मेगनेटिक इंक केरेक्टर रीडर इसको बोला जाता है है MICR ये क्या होता है ये चुम की स्याही को पकरता है जैसे ये अपका ये डिल लिखा है डेट लिखा है अऔर चीज़ चेक को ये पढ़ने की चहमता रखता है फिर चलते हैं अगले smart card reader, smart card reader आप सभी जानते होंगे, यह भी एक प्रकार की input device है, ठीक है, और फिर उसके बाद होता है biometric sensor, इसको biometric device बोला जाता है, fingerprint कह सकते हैं, जब भी आप आधर कार्ट से पैसे निकालेंगे, आधर कार्ट बनवाने जाते हैं, यह आप exam भी देने जाते हैं, जब भ finger लगा जाता है, जिस device में उसको बोला जाता है, iometric sensor device, फिर उसके बाद आता है scanner, scanner का भी काम क्या होता है, scan करके data को system में तक पहुंचाना, ठीक है, चली बढ़ते हैं, microphone की तरफ, microphone भी एक प्रकार का input device है, जैसे कि मैंने microphone लगाया हुगा, इस टाइप का, मेरी जब वाइस है, वो आप तक पहुंच के, इसमें record हो पा रही है, तो यह microphone हो गया, फिर होता है, बेप केम, बेप काम भी यही होता है, कि जैसे में यह device में मैंने बेप कम नहीं लगाया हुगा है, इसमें बेप कम लगाता है, तो मेरे चेहरा भी आप लोगों को इस camera के तरू दिखाई देता, तो यह कहलाती है, input devices, ठीक है, चलिए, input devices complete होई, अब हम लोग बात करते है, output devices की, output device क्या होती है, इनका परियोग computer से प्राप्त परिणाम को देखने, अथवा प्राप्त करने के लिए किया जाता है, मतलब जो काम हमने computer को दिया था, वो करने के बाद जो चीज़ें इसको दिया है, मैंने बोला कि यह PDF open करके दो, तो यह PDF open होके आगई, तो यह कहलाई, यह कहलाई, output मतलब अपने लिए जो इसने input open ने दिया था, उसका output आपने, soft copy के रूप में इसने screen पर दे दिया, तो यह कहलाता है, सबसे बहले monitor, output device, visual display devices भी कह लेते हैं इसको, ठीक है इसमें, skin resolution होता है, dot pitch के माद धिम से इसमें दिखाए देता हम लोगों छोट-छोटी से dot होते हैं इसमें, उसको मिला करके यह monitor कर तयार होता है, अब मैं इसके बारे हम लोगों कभी और चलचा करेंगे, अब फिर आता है cathed rate, जिसको CRT बोला जाता है, monitor देख सकते हैं, पह circuit कहे लाता है, LCD के जैसे ही काम करता है, थोड़ा सा different होता है, इसके बारे हम लोगों कभी और बात करेंगे, सारी monitors में, फिर आने लगे 3D monitors, और फिर आता है अभी जो आज कल वोट चलाने में, TFT, thin film transistor बोला जाता है जिसको, तो यह LCD के जैसे ही एक टकाल से काम करती है, भी output devices है, ठीक है, क्योंकि printer आपको जो भी, जैसे PDF को print नकालना है, तो यह कागज से print नकाल के आपको सामने दे देगा, तो यह printer's output device होगा, एक type की fix, printer के बहुत सारे types होते हैं, वो हम लोग आज बात नहीं करने वाले हैं, वो हम लोग अलग वीडियो में बात करेंगे, line printer, general printer, non impact printer, laser printer, thermal printer, laser printer, जो कि आज कल बहुत ज्यादा चलन में है, यह सब चीज़े होगा, फिर उसके बाद होता है, plotter, plotter क्या कहलाता है, plotter यह है कि जैसे आप flex देखें, flex बगेरा, तो बड़े कागज पर बनाने के लिए, उस पर बड़े कपड़े पर print निकालने के लिए plotter का इस्तमाल किया जाता है, ठीक है, इस पीकर, इस पीकर आपका output device है, इस पीकर के माद्यम से आप sound को सुन सकते हैं, और फिर आता है headphone, तो Sam headphone भी वही output device है, ठीक है, फिर आता है projector, प्रोजेक्टर क्या होता है, प्रोजेक्टर आप समझते हैं, प्रोजेक्टर ऐसा एक वीडियो को देख सकते हैं, वो प्रोजेक्टर कहलाता है, फिर आता है input output, port, कौन-कौन से port होते है input output में, यह मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, वहां से जा करके आप देख सकते हैं, तो यह थी दूस्तों, आज के लिए input और output devices पर एक छोटी ची वीडियो, यह आपको